कॉंग्रेस में सिलसिला लगातार जारी के अस्तिफा दे जाने का इसी से जूड़ी बड़ी खबर आपको तार रखें हैं मध्य प्रदेश के जहां जोतीरादी ते सेध्या ने इस्तिफा दे दिया के ट्वीट कर इसकी जारकारी दी गई है ये बड़ी ख़बर इस वक्त की तो राखुल गादी के करीब ही माने जाते हैं जोतिरादीते सिंधिया, इसके लाव रास्टी अध्यक्ष की जो दौड लगातार जा रही थे कि किसको बनाया जाए उसमें भी इनको शामिल बताया जाता है, आपको याद होगा कि चुनाव से ठीक पेखले, इनको इस जिमिद ये गुनाव की नेकी बचा पाए थे, उसके बाद हार की जिमिदारी दे जाने का सिलसिला लगातार जारी है, जो तिरादीते सिंधिया की और से अपनी पद से इस्तिफा दे दिया गया है दिली से हुआरे समदता अनिल मोर हमारे साथ जुड़े है, अनिल लगातार जो इस्तिफा दिया जारी है, ऐसे कड़ी में सिंधिया की और से भी इस्तिफा दिया क्या? अनिल साथी पार्टी रास्टी अध्यक्ष को लेकर वे चर्चा ये हैं के सिंधिया का नाम भी उन में शामिल है? बिल्कुल रखे इस पैकी चर्चा हैं कि राउल गांदी बिल्कुल सपस्ट कर तुड़े है कि वो किसी भी सूरत में अध्यक्स नहीं रहेंगे, अब कॉमर्स वर्किंग कमेटी की आने वारे जिनों में बैच रोनी है, अब जो CWC है वो एक अंतिम फैसला लेगी कि कॉमर अध्यक्स बनाए जाना चाहिए, अब देखना यह होगा कि क्योंकि जो तरह जिता सिन्या या राजिस पालिटन के नाम को लेकर भी इस तरह के अटकले चल रही है कि यह भी दावे दावे दावों में शामिल हो सकते क्योंकि गांदी परिवार के काफी करीब ही है, उपेहा खरानी से आती हैं, लगातार तीसरी पीड़ी इनकी राजिती में एक्टिव हैं और माध्यपरदेश में भी जब पार्टी जीती उस वक्त सुभी ये चर्चाहें थी कि शायद इनको मुख्यमंत्री की कुर्सी भी दीचाहे हालांकि कमनलात को जिमेदारी दी गई, फिलहा झाल